नमस्कार दोस्तों, Cricforge चैनल पर आपका स्वागत है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आईपीएल टी ट्वेंटी के आठवें मैच की। तो दोस्तों, ये मैच केकेआर और Punjab Kings के बीच एक अप्रैल शुक्रवार शाम साढ़े सात बजे से मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। इस मैच का सीधा प्रसारण स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क और हॉटस्टार पर देखा जा सकता है। वहीं दोस्तों, अगर मौसम की बात करें तो तापमान लगभग उनतीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का अनुमान है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं वानखेड़े स्टेडियम की पिच की। तो दोस्तों, यहाँ की पिच बल्लेबाजों के लिए अनुकूल मानी जाती है, लेकिन अगर पिछले खेले गए दो मैचों का आकलन करें तो पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम महज 131 और एक सौ अट्ठावन रन का स्कोर ही बना पाई है, जिसे दूसरी बारी में बल्लेबाजी करते हुए टीम ने आसानी से हासिल किया है और मैच को जीता है। इससे यह अनुमान लगाया जा रहा है कि जो भी टीम अगले मैच में टॉस जीतती है वह पहले गेंदबाजी करने का फैसला करेगी। दोस्तों, अगर वानखेड़े स्टेडियम में फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर की बात की जाए तो एक सौ सड़सठ रन रहा है, जबकि दूसरी पारी में एवरेज स्कोर एक सौ चौवन रन रहा है। हाईएस्ट टोटल की बात करें तो आरसीबी ने इस ग्राउंड पर मुंबई इंडियन के खिलाफ 235 रन का स्कोर खड़ा किया था, जबकि लोएस्ट टोटल की बात करें तो केकेआर ने मुंबई इंडियन के खिलाफ सिर्फ इकसठ रन बनाए थे। इस ग्राउंड पर दोस्तों अगर हाईएस्ट रन चेज की बात करें तो मुंबई मुंबई इंडियन ने Punjab Kings के खिलाफ एक सौ अट्ठानवे रनों को चेज किया था। वहीं अगर इस ग्राउंड पर लोवेस्ट टोटल डिफेंड की बात करें तो वो सनराइजर्स हैदराबाद ने मुंबई इंडियन के खिलाफ 118 रन को डिफेंड किया है। दोनों ही टीमों के ओवरऑल खेले गए पिछले पांच मैचों की बात करें तो पंजाब और केकेआर ने पिछले पांच मैचों में से तीन तीन मैचों में जीत हासिल की है, जबकि दो दो मैचों में दोनों ही टीमों को हार का मुंह देखना पड़ा है। इसके अलावा दोनों ही टीमों के बीच खेले गए पिछले दस मैचों का आकलन किया जाए तो छह मैचों में केकेआर ने जीत हासिल की है, जबकि चार मैचों में Punjab Kings को बढ़त हासिल हुई है। दोस्तों, इस सीजन में दोनों ही टीमों का पॉइंट टेबल में जगह देखें तो केकेआर ने दो मैचों में से एक मैच में जीत के साथ दो पॉइंट लेकर 0.093 की रन रेट के साथ पांचवें नंबर पर बनी हुई है। वहीं अगर पंजाब वहीं अगर पंजाब की पॉइंट टेबल में बात की जाए तो एक मैच में जीत के साथ दो पॉइंट लेकर 0.697 रन रेट के साथ तीसरे स्थान पर बनी हुई है। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की। तो पहले कलकत्ता की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो Shreyas Iyer कप्तान, Ajinkya Rahane, Venkatesh Iyer, Nitish Rana, Sam Billings, Sheldon Jackson, Andre Russell, Sunil Narine, Tim Southee, Umesh Yadav और Varun Chakravarthy हो सकते हैं। चलिए दोस्तों, इसके बाद अगर देखें पंजाब की प्लेइंग इलेवन तो Mayank Agarwal कप्तान, Shikhar Dhawan, Liam Livingstone, Bhanuka Rajapaksa, Shahrukh Khan, Odean Smith, Raj Bawa, Arshdeep Singh, Harpreet Brar, Sandeep Sharma, Rahul Chahar. इसके बाद दोस्तों ड्रीम इलेवन फैंटेसी टीम की बात करें तो विकेट कीपर के रूप में Bhanuka Rajapaksa को टीम में ले सकते हैं। वहीं बैट्समैनों की बात करें तो Mayank Agarwal, Shreyas Iyer, Shikhar Dhawan को टीम में रख सकते हैं। ऑलराउंडरों की बात करें तो Sunil Narine, Venkatesh Iyer, Liam Livingstone, Odean Smith को टीम में शामिल कर सकते हैं। और बॉलरों को देखें तो Umesh Yadav, राहुल चहर, Varun Chakravarthy को टीम में शामिल कर सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो Venkatesh Iyer और Odean Smith को कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर टीम में रख सकते हैं। दोनों ही बल्लेबाजी के साथ साथ चार ओवर की बॉलिंग भी करते हैं, जिससे इसी के साथ दोस्तों वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।